नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। मैं सोहम चतुर्वेदी आज आपसे बात करने वाला हूं Rhea Chakraborty के ऊपर, जिसके खिलाफ दो eyewitness आए और जो बोल रहे हैं तेरह जून की रात Rhea सुशांत से मिली थी, है ना। तो यहां पे ये चीज तो देखो क्लियर होती नजर आ रही है, अगर आप समझ रहे हो इस चीज को कि अपन ने इस चीज के ऊपर पहले बात की थी कि कैसे Rhea Chakraborty तेरह तारीख को सुशांत से मिली थी, जो कि ये दावा कर रही थी कि आठ जून को उसने घर छोड़ दिया था। जैसे कि आपको पता है कि जो केक लेके वो खड़ी थी, एक फोटो जो हुई थी शेयर, उसके अंदर वो जिस घर के बाहर खड़ी थी, जिस घर के अंदर खड़ी थी, मतलब जो बैकग्राउंड था वो सुशांत का वो अपार्टमेंट था। तो यहां पे ये चीज तो देखो बहुत अच्छे से समझ में आई थी कि वो फोटो जो शेयर की गई थी वो सुशांत के घर की थी। अब तेरह जून के लिए अगर कोई केक है तो तेरह जून को किसका जन्मदिन था भैया, किसका जन्मदिन था? बेबी पेंगुइन का जन्मदिन था। तो ये अनुमान लगाया गया था बिल्कुल बहुत अच्छे से कि बेबी पेंगुइन का जो जन्मदिन था तेरह तारीख को, Rhea Chakraborty अगर केक मंगाती है और वो सुशांत का घर है, तो यानी कि जो लोग रात को आए थे वो कौन थे? क्या वो बेबी पेंगुइन था, है ना? क्या उसकी पार्टी हुई थी वहां पे जिसमें Sushant Singh Rajput की हत्या कर दी गई? तो ये सवाल खड़ा किया गया और ये सवाल सही भी खड़ा किया गया है। और अब दोस्तों निकल के आते हैं दो eyewitness जो इस विषय में बात करते हैं कि भाई उन्होंने देखा कि वो सुशांत से मिली, सुशांत के घर थी, सुशांत ने ड्रॉप किया। तो यहां पे चीजें बहुत अच्छे से समझ में आने लगती है कि Rhea Chakraborty के खिलाफ जो बोला जा रहा है वो सही है, वो झूठ बोल रही है। अब देखो एक दूसरी चीज और निकल के आती है। अब Rhea Chakraborty के ही ट्विटर अकाउंट को अगर अपन थोड़ा सा देखें तो तेरह जून को रात को ग्यारह बजे, तकरीबन ग्यारह बजे उन्होंने एक पोस्ट किया था, आप समझ रहे हो, एक पोस्ट किया था। तो वो कैसे थोड़ा सा रियल लगता है कि Rhea बिल्कुल अपने घर में कोरोना का टाइम चल रहा है, कोई सज धज के कपड़े नहीं पहनता, आप समझ रहे हो। लेकिन Rhea ने रात को ग्यारह बजे एक पोस्ट किया है सज धज के कपड़े पहन के, ऐसे कपड़े जो कि कोई पार्टी या उसके लिए ही पहनता है, और वो कपड़े की वो फोटो शेयर करती हैं। तो आप यहां पर अनुमान लगा सकते हैं बहुत अच्छे से कि भाई आप किसकी पार्टी में थे, ऐसी कौन सी पार्टी हुई है, कौन लोग उपस्थित थे। तो ये सवाल बनता है Rhea से, और CBI को उससे पूछना चाहिए कि भाई आखिर आपने तेरह की रात को वो कौन सी पार्टी की थी, कहां पे वो पार्टी में गए थे। ये जो दो eyewitness कह रहे हैं कि उन्होंने आपको देखा है, तो आप इसके ऊपर सफाई दो। लेकिन दोस्तों अब यहां पे एक दूसरी चीज भी आती है, क्योंकि ये तो अपन जानते थे कि Rhea Chakraborty पहले से ही अपन ये जानते थे कि तेरह को सुशांत से मिली है, वो आठ के बाद भी सुशांत से मिली है, लेकिन ये झूठ बोल रही है क्योंकि Sushant Singh Rajput यहां पे अपनी बेगुनाही साबित नहीं कर सकते, क्योंकि वो व्यक्ति अब जीवित नहीं है और जो व्यक्ति मर चुका है उसके ऊपर ब्लेम कर दो सारा। वही ड्रग एडिक्ट था, वही सारे काम करता था, उसी ने खुद को मार डाला।
ये सारा काम इन्होंने इसके ऊपर मढ़ दिया। ये पूरे बॉलीवुड ने ही ये पूरा करना चालू कर दिया है। अब देखो दोस्तों, यहां पे जो आपको सबसे ज्यादा समझने की चीज है ना, क्योंकि आपने एक कहावत सुनी होगी कि दूध का जला छाछ भी फूक फूक के पीता है, तो ये वाली स्थिति अभी सुशांत सिंह राजपूत के फैंस के लिए है, आप और मेरे लिए है कि कहीं मूर्ख तो नहीं बनाया जा रहा है, क्योंकि ये तो आप जानते हैं Rhea Chakraborty जेल में है, मास्टरमाइंड कोई और है ये भी आप जानते हैं, क्रिमिनल कोई और है, किसके द्वारा साजिश की गई है, Rhea Chakraborty मेन मास्टरमाइंड तो नहीं है ये भी आप जानते हैं, है ना। लेकिन क्या होगा, ये मैंने आपको शुरुआत में भी कहा था, क्योंकि कि भैया रिया को अंत में फंसा देंगे, सिद्धार्थ दीपेश को फंसा देंगे, नीरज को फंसा देंगे, क्योंकि ये लोग कठपुतलियां हैं और मेन मास्टरमाइंड नहीं फंसेगा। इनको कुछ रुपए देके ये कबूल भी कर लेंगे, लेकिन मेन मास्टरमाइंड नहीं फंसेगा। तो कैसे बचा जाए, है ना, तो कैसे वो बचेगा, तो इसके लिए सिंपल सा है, अभी तो जेल में बैठी ही है, है ना, इसी के ऊपर आरोप मर दो, तो दो eyewitness आ जाते हैं सामने, दो eyewitness आ जाते हैं ये प्रूफ करने की भाई ये मिली थी, अब यही झूठी है, और फिर बाद में ये ना प्रूफ हो जाए कि रिया ही कातिल है और मेन मास्टरमाइंड बच जाए। तो यार दोस्तों यही सवाल उठ रहा है, यही सवाल उठ रहा है कि क्या कहीं ये स्टेज तो नहीं किए गए हैं, ये दो eyewitness जो इतने समय बाद निकल के आ रहे हैं और वो भी दो एक साथ आ जाते हैं। तो ये सवाल खड़ा होता है दोस्तों कि एकदम से आप कैसे निकल के आ गए, इतने समय तक आप कहां थे, ये सवाल बनता है। हो सकता है दोस्तों वो सच्चे हो, लेकिन ये सवाल भी मन में रहना चाहिए कि कहीं ये इस बार भी गुमराह तो नहीं किया जा रहा। आपको ध्यान है पहले भी बहुत से लोग eyewitness बन के आए, दिशा के केस में आए, सुशांत के केस में आए, लेकिन बाद में इनका कुछ नहीं, ये झूठे साबित हो जाते हैं। तो यहां पे एक चीज समझने वाली है कि अगर आप झूठ बोल रहे हो तो इनको पता है कि इसकी कोई सजा नहीं मिलेगी। मीडिया में जाके आपने कुछ कह दिया, इसकी कोई सजा नहीं मिल रही है, ऐसा नहीं है पुलिस इन्हें गिरफ्तार कर रही है, आराम से बोल के चले जाते हैं, थोड़ा सा लाइमलाइट आ जाता है। तो यार अगर ऐसा हो रहा है तो दोस्तों आपको समझना पड़ेगा कि ये गलत कर रहे हैं, ये मजाक बना रहे हैं सुशांत सिंह राजपूत के केस का। अब देखो दोस्तों, ये जैसे कि मैंने आपको पहले ही कहा था कि Rhea Chakraborty तो भैया 20 साल कम से कम मान के चलो 15 से 20 साल के लिए जेल में जाएगी। और अब एनसीबी ने भी ये कहा है कि भैया उसके खिलाफ इतने ज्यादा पुख्ता सबूत है कि वो और उसका भाई 20 साल के लिए तो जाएगा। और मैंने आपको कहा था एनडीपीएस एक्ट जो है, जो धाराएं लगाई है वो बहुत संगीन धारा है। आपको मैं पहले ही बता चुका हूं, तकरीबन मान के चलो 15-20 दिन हो चुके हैं, मैंने आपको तभी इस चीज को बता दिया था कि ये धाराएं बहुत संगीन है। जो मेरे क्रिमिनल जो लोग देखते हैं जर्नलिस्ट, उनसे मैंने इसके ऊपर बात की थी और उन्होंने मेरे को बताया था कि भैया रिया कम से कम जाएगी 15 से 20 साल के लिए। और अब देखो यही है कि ये लड़की जानी भी चाहिए क्योंकि इसने कुछ अच्छे कर्म तो नहीं किए, बट इसको बॉलीवुड मिलके फंसा भी रहा है। आपको ये भी समझना पड़ेगा, है ना, कि जो मेन मास्टरमाइंड है वो निकलना चाह रहा है, लेकिन उसको पकड़ना पड़ेगा। तो इसीलिए कहा जा रहा है कि CBI को अब ये जो FIR है इसको 300 धारा में कन्वर्ट करना चाहिए, कि 300 धारा के लिए करना चाहिए। अब 302 धारा मतलब ये क्या है, IPC 302 एक्ट है ना। तो इसके अंदर क्या है कि अगर सुसाइड किया गया, अभी तक क्या है अबेटमेंट ऑफ सुसाइड के लिए ये पूरा किया गया है ना। अब इसमें क्या हो सकता है कि हो सकता है व्यक्ति ने उकसाया हो तो उसको उम्र कैद और मतलब फांसी की सजा तो नहीं होगी इसमें, अगर कोई कातिल निकल के आता है तो, जो अभी FIR चल रही है, और उसको 302 में कन्वर्ट किया जाएगा जब CBI कर देगी तो इसका क्या है कि आपने हत्या की है और उसका जो वो होगा ना फिर बाद में निर्णय, जो क्रिमिनल होगा उसको या तो फांसी दी जाएगी या उम्र कैद दी जाएगी और जुर्माना भी लगा दिया जाएगा। तो आप यहां पे एक चीज समझ सकते हो कि 302 में कन्वर्ट होना बहुत जरूरी है, इसीलिए प्रेशर बन रहा है। अगर कुछ लोगों को नहीं समझ में आया अभी तक तो बता दूं कि आप मांग करिए कि CBI इस FIR को 302 में कन्वर्ट करे, क्योंकि अगर क्रिमिनल पकड़ में आ जाता है तो वो छूट जाएगा, जो धारा है उसके अंदर उसको बेल मिल जाएगी, लेकिन 302 में उसे बेल भी नहीं मिल सकती। तो ये एक सख्त कानून है, इसीलिए 302 में कन्वर्ट होना बहुत जरूरी है दोस्तों। तो इसके लिए मांग कीजिए कि भाई क्रिमिनल पकड़ में आए और 302 में FIR हो जाए, तो उससे बहुत सिंपली वो व्यक्ति को फांसी लगेगी, उसकी बेल नहीं हो सकती, फिर सतीश मानशिंदे कुछ नहीं कर सकते। तो यार गाइस इस वीडियो में इतना ही है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको चीजें भी थोड़ी सी क्लियर हुई होंगी जिस पर्सपेक्टिव से मैं आपको समझाना चाह रहा था। आप मेरे को फॉलो कर सकते हो फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा पे, ओ एस के डी मेरा यूजर नेम है। जय हिंद।